राजा कृष्ण राय का जन्म दिन था। इस सबसर पर उनके पडोसी देश के राजा किर्थिवाहन ने उन्हें एक अनोखी मूर्ती भेट की। मूर्ती को एक ओर से देखने पर लगता, जैसे कोई वीर सैनिक हात में तलवाळ लेकर बड़े जोश में आगे बढ़ रहा है। दूसरी ओर से देखने पर लगता था, कि जैसे कोई तेजस्फी साधुबाबा मुस्कुराते हुए, हात में दिया लिये खड़े है। मूर्थी को देखकर राजा कृष्ण देव राय ने दर्बायों से पूछा क्या आप लोग बता सकते हैं किस मूर्थी का अर्थ क्या है इस पर सेनापती ने कहा मुझे तो लगता है किर्थी वाहन ने तलवार लिये सैनिक की मूर्थी भेज कर आपको युद्ध के लिए ललकारा है मंत्री ने सेनापती की हां में हां मिलाई पुरोहिद जी बोले महराज मूर्थी को दूसरी ओर से देखने पर एक साधू भी दिखाई पड़ता है किर्थी वाहन ने व्यंग किया है कि या तो आप उनसे युद्धे लड़ें या फिर राज छोड़ कर सन्यासी हो जाएं इसी प्रकार अन्य दर्बारी भी अपनी राय देने लगी पर राजा कृष्णदेव राय को किसी की बाद जची नहीं वे तेनाली राम की ओर देख कर बोले आपने कुछ नहीं बताया? क्यों? तेनाली राम मुस्कुराते हुए बोले महराज, जब युद्ध की बड़ी-बड़ी बाते की जा रही हूँ तो मैं भला क्या बोलूँ? पर मुझे तो इस मूर्ती में युद्ध नहीं प्रेम का संदेश नजर आता है सुनकर राजा चौकी बोले कैसे? यह तो आपको बताना पड़ेगा पेनाली राम बोली महराज, मंत्री जी और सेनापती जी ने तलवार तो देखी पर भूल गए कि तलवार के साथ दिया भी है कीर्ती वाहन आपके मित्र है और आपके जन्म दिन पर उन्होंने उपहार भीचा है मुझे तो लगता है कि उन्होंने यह बतलाना चाहा है कि आपकी दिल में अपनी प्रजा के लिए दिये की तरह सच्चा प्रेम है पर साथ ही जरूरत पढ़ने पर आप किसी पाहू बली की तरह हाथ में तलवार लेकर प्रजा की रख्षा भी करते हैं ऐसे में मेरा मानना है कि यहाँ अनोखी मूर्ती भेज कर उन्होंने आपका सम्मान पढ़ाया है यह सुनकर राजा कृष्ण देव राय ने तेनारी राम को गले से लगा लिया